Recession को लेकर जो भारत में हो रहा है सर, उसकी क्या मतलब क्या बोलना चाहते हैं?
हम लोग जो भी राष्ट्रहित में मुद्दा होता है उसके हमेशा समर्थन किया है CONGRESS ने और हमेशा समर्थन कर, करती है। लेकिन जो चीज़ देश की डेफिनेशन के अगेंस्ट जाएगी, हिंदू मुसलमान को लड़ाने की कोशिश करेगी, जात पात को लड़ाने की कोशिश करेगी, डिवाइड करने की कोशिश करेगी, तो हम उसके समर्थक नहीं हैं। ठीक है, हम इस देश में रहते हैं, बहुत सालों से रह रहे हैं, एक सौ पैंतीस साल हमारा पुराना इतिहास है। हमारा भारत का क्या मतलब है? H M S I, Hindu Muslim Sikh ईसाई सभी भाई भाई हैं, अपना आपस में मिलकर रहते हैं। आप मोदी जी से ये पूछिए, हम दो पार्ट में बांटना चाहेंगे इस देश को, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट है और एक स्टेट गवर्नमेंट है। दोनों क्या कर रहे हैं आज की डेट में? दोनों राजनीति का जुमला, एक झूठा एक जुमला खेल रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल मोदी के बारे में बात करना चाहेंगे हम। मोदी जी को इन विषयों के छोड़ करके जो है पार्लियामेंट में ये पास वो पास हिंदू मुस्लिम डिवाइड करने वाले, क्या उन्होंने एम्प्लॉयमेंट पर कभी बात की है? क्या उन्होंने जी एस टी पे कभी बात की है? क्या महिला सुरक्षा पे कभी बात की है? क्या स्मार्ट सिटी जो उन्होंने सपने दिखाए थे बात की है? कौन सा स्मार्ट सिटी, एक भी बताइए मुझे आप। और दूसरा, आप देख लीजिए निर्भया को कितना, आप निर्भया को देख लीजिए।
सर मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसमें तो सरासर दोष दिया गया कि मतलब कि सरकार CONGRESS की थी, शीला दीक्षित उस समय मुख्यमंत्री थी, कहा गया कि उनकी मौजूदगी में ही इतना बड़ा कांड हुआ। फिर माननीय मुख्यमंत्री जी को भी बहुत ठोस कदम लेते हुए फिर वो थोड़ा परेशान हो गई और सिंगापुर भेजने लग गई।
Just hold on just hold on, I will tell you one thing. आप देख देखते हैं इस देश में BJP कहती थी, हमने नहीं कहा, हम तो कहते हैं जुडिशरी अपना वो देती है, निर्णय देती है, हम नहीं देते ना। CONGRESS ने कभी अपना निर्णय किसी के ऊपर थोपा है? CONGRESS एक विचारधारा है, किसी के ऊपर कुछ थोपती नहीं है कभी भी। जैसे मोदी जी ने ना जी एस टी थोप दिया लोगों पर जबरदस्ती, नोटबंदी ठोक दी।
पर जी एस टी के पीछे तो खुद प्रणब मुखर्जी का सबसे बड़ा योगदान है जो हाँ
मैं ये कहने क्या जी एस टी में आपको पता है क्या हुआ है? CONGRESS गवर्नमेंट उसको चौदह परसेंट पे कैप, कैप का मतलब समझते हो क्या?
हाँ
You understand that? Cap का मतलब होता है वहाँ हाईएस्ट कैप लेके आ रही थी चौदह परसेंट पे, इन्होंने लेके आया कभी अट्ठाईस परसेंट पे, कभी बत्तीस परसेंट पे। अभी इनको ये नहीं पता कितना इनफ्लो आना है। इनका कोई फाइनेंस मिनिस्टर ढंग का नहीं है, कॉमर्स मिनिस्टर ढंग का नहीं है। कभी वो बारह पे करते हैं, कभी आउटफ्लो कम हो, इनफ्लो कम हो गया तो वो बढ़ाने की बात करते हैं। That's mean they don't have the efficient person over there in finance ministry, my dear.
पर खुद जैसे हमारे जैसे माननीय जो अभी जिनका निधन हो गया अरुण जेटली साहब, और ये क्या कहते हैं अभिजीत अभिजीत बनर्जी जिनको नोबेल प्राइज मिला, उन्होंने भी तो
हाँ, अरुण जेटली जी का मैं सम्मान करता हूँ। Do you think is a finance minister?
पर
He was a, he was a lawyer. He was a lawyer, my dear.
पर उन्होंने खुद S R C से कॉमर्स की पढ़ाई, B com पढ़,
Because there was no person over there in B J P as a finance minister, that why he has been from the as a finance minister he was working. आज CONGRESS के पास है Doctor Manmohan Singh, one of the best finance minister ever given by India.
वो मान लिया कि आपकी सरकार में L P G reform one of the best reform जो मनमोहन सिंह की सरकार ने करा, पर जो जैसे कि आज जैसे नोबेल प्राइज़ इनको मिला अभिजीत बनर्जी साहब, उन वो भी प्रधानमंत्री वो कहते हैं वो उनकी उनको भी उनसे सलाह लेकर करना चाहिए काम, और वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, तो फिर उनमें CONGRESS क्या कहना चाहिए?
हाँ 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 लेकिन मोदी जी अपनी तौहीन समझते हैं किसी से असिस्टेंट लेने में। अगर वो मनमोहन सिंह से बात करेंगे तो ये समझते हैं कि हमारी तौहीन होती है। ऐसा नहीं होता है। किसी से सजेशन लेने में, किसी से एडवाइस लेने में देश को हानि नहीं होता। ये देश है, कोई मोदी जी इंडिविजुअल नहीं है, ये देश है, एक सौ तीस करोड़ का देश है, सभी को मिलजुल के चलना चाहिए। मैं मैं जो है ना, मैं खा जाती है इंसान को। आप देख लीजिए, देश को पचास साल मोदी जी ने पीछे कर दिया। आप एक भी बात कर लीजिए, अनएम्प्लॉयमेंट पे बात कर लीजिए, जी एस टी पे बात कर लीजिए, क्या है ये सी ए ए, क्या है एन आर सी? क्या पहले देश में हिंदू मुस्लिम नहीं रहता? देश को डिवाइड करने की बात करते हैं आप लोग हमेशा, देश को बांटने की कोशिश करते हैं, बस यही रहेगा। आप एम्प्लॉयमेंट की बात करो, आप महिला सुरक्षा की बात करो।
पर महिला सुरक्षा में जैसे कि बहुत सारे ऐप्स योजना जो स्मृति ईरानी के मंत्रालय के अंदर है जो लेकर आई हैं, जितने कड़े नियम हो गए, अभी हैदराबाद में देखिए पुलिस ने एनकाउंटर कर।
हाँ हाँ, I will hold on, I will give you the reply. You are well educated, give me the answer now, I am questioning to you. एक होता है पॉलिसी बनाना और एक होता है इम्प्लीमेंट करना। Is there any difference my dear? इन्होंने कागज पे सिर्फ लिख दिया है, वो इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। कोई अफसर मानने के लिए तैयार नहीं है। सभी I A S I P S resign कर रहे हैं। Nobody is ready to work over here.
Sir तो सरकार कहती है कि पचपन साल जो आप लोगों ने राज करा, देश पर लूटा, उनसे तो हमने कमी करा है, मतलब
क्या बात करते हो, ऐसा शासन ला के रख दिया। हाँ हाँ, आप एक अच्छा कम लूटा। आप इसका एक बात तो मानते हो, आपने कहा कि अभी हमने भी लूटा है, आपने कहा, लेकिन CONGRESS ने नहीं लूटा है, CONGRESS ने देश बनाया। जो जूते आपने पहने ना, जो जूते मैंने पहने, जो पैंट मैंने पहनी, जो कोट आपने पहना, जिस रोड पर हम चल रहे हैं, जो फ्लाईओवर है, वो सारे CONGRESS की देन है। जिस नेहरू की तुम बात करते हो, आप अपना परिवार नहीं संभाल सकते, उसने तैंतीस करोड़ आदमियों को संभाला, जो सुई तक नहीं बनती थी, डी आर डी ओ उसने बनाया, I am उसने बनाए, क्या नहीं बनाया नेहरू जी ने, देश को बना के रख दिया। आप परिवार को दस दिन चला के देख दो, जब इन्होंने सौंपा था ना अंग्रेजों ने, तो बीस टैंक और तीन वो हवाई जहाज थे इंडिया के पास। आज सब कुछ है, वो CONGRESS की देन है। जो रोटी मोदी जी सेवन रेस कोर्स में बैठे हैं ना, वो BJP के राज में नहीं बना था, वो CONGRESS के राज की देन है। ये कनाट प्लेस है ना, ये CONGRESS के राज की देन है। ये मेट्रो है ना, शीला दीक्षित जी की देन है, CONGRESS की देन है। Right to education Manmohan Singh, सारी CONGRESS की देन है। राइट टू फूड इसकी है।
पर आपकी भी बात तो वही आ गई, CONGRESS की देन है, मेरी या तेरी है, पर बात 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 करनी चाहिए कि लोग, जनता का भी साथ है आपके साथ, तभी आप लोग।
आप मुझे एक भी बता दीजिए मोदी का काम। CONGRESS क्या एक विचारधारा है, सभी लोगों के साथ मिलकर चलते हैं। मेरे मैं क्या करूं मेरे भाई, बात तो सुनी नहीं आपने, आप हार्डली में सुनो। मैंने कहा CONGRESS एक विचारधारा है। विचारधारा क्या है? एक सौ तीस करोड़ आदमियों की विचारधारा है, कोई पार्टी नहीं है। हम विचारधारा है, हम हिंदू, हम गांधी की विचारधारा है, वो गोडसे की पार्टी है, गोडसे की विचारधारा, हम गांधी की विचारधारा रखते हैं।
पर अभी आपने भी खुद देखा है कुछ समय से जो गांधी जी की जितने भी हो गए एक सौ पचास साल पटेल का, उन्होंने कहा कि जो CONGRESS ने नहीं करा, जैसे सरदार पटेल और गांधी जी को जितना सम्मान देना चाहिए।
हाँ, आप कहाँ रहते हैं आप मुझे बता दीजिए, मैं पूछता हूँ फिर आपसे। ये मोदी जी का जो भाषा बोलते हैं ना सारा मीडिया, अब मैं बताता हूँ। आप गांव में मेरे साथ चलिए, मैं गांव से रेत में पड़ा हुआ हूँ। जो मोदी जी ने पैसा बांटा था ना टॉयलेट के लिए, वहाँ गाड़ी निकालने के लिए, निकासी के लिए गाड़ी नहीं पहुँच सकती, वो टॉयलेट बंद हो चुके हैं। जो एल पी जी सिलेंडर की बात करते हैं वो एल पी जी सिलेंडर भरवा नहीं पा रहे, क्योंकि आदमी के पास रोजगार नहीं है, पैसा नहीं है, तो भरवाएंगे कहाँ से?
पर
आप उसको क्यों नहीं एक्सरसाइज करते?
पर CONGRESS कभी भी सरकार से ये सवाल क्यों नहीं करती है कि जैसे उज्ज्वला योजना आई या कोई भी योजना आई, उसका जो दूसरा पार्ट हुआ, जैसे सिलेंडर तो सरकार ने बंटवा दिया, पर जो सिलेंडर गरीब को मिला वो गरीब वाले गरीब लोग, हाँ वो
मेरे भाई आप एक बात बताओ, मैं आपको गाड़ी दे देता हूँ, अगर आपके पास इनकम नहीं है पेट्रोल भरवाने के लिए, what's the use of that, tell me.
हाँ तो हाँ तो उसके लिए कभी CONGRESS ने कभी सरकार से
हमेशा वो तो आवाज बंद कर देते हैं, वो तो आवाज बंद कर देते हैं सभी विपक्ष की जाके। सत्ता और विपक्ष का मतलब ये होता है हमेशा। इंदिरा गांधी के टाइम में अटल बिहारी वाजपेयी जी को यू एन भेजा, ठीक है, राजीव गांधी जी की गवर्नमेंट में अटल बिहारी वाजपेयी जी को इलाज के लिए भेजा। हम सत्ता और विपक्ष की राजनीति नहीं करते हैं। माना है कि सत्ता पक्ष हो तो विपक्ष मजबूत होना चाहिए। मोदी जी तो खत्म करने पे तो लोग, क्या हुआ एम पी में, क्या हुआ छत्तीसगढ़ में, क्या हुआ राजस्थान में, क्या हुआ पंजाब में, क्या हुआ हरियाणा में, क्या होगा दिल्ली में? अगर मोदी जी की इतनी अच्छी गवर्नमेंट थी तो कहाँ गई गवर्नमेंट? मोदी जी एक भी मुद्दे पे मेरे पे अगर जवाब दे जाए, छोड़ दो इसको। क्या आप ये बताओ, हम भी समर्थक थे राम मंदिर के, कोर्ट के थ्रू निर्णय होना चाहिए। मैं जोत जलाता हूँ मंदिर में, मैं भी जाता हूँ, आप भी जाते हैं, हिंदू भी जाता है अपनी जगह, मुसलमान भी जाता है, सब जगह जाते हैं। लेकिन मंदिर मंदिर करके क्या हिंदू को मुसलमान को लड़ा के क्या आपको रोटी मिलती है? आप एक कर लीजिए, या हिंदू मुसलमान का झगड़ा रख लीजिए, या आप भूखे बैठ जाइए, क्या आपका पेट भर जाएगा? नहीं भरता मेरे भाई, बातों से नहीं। मोदी गवर्नमेंट ये कहती है साढ़े पाँच साल हो गए, साढ़े पाँच नहीं हुए, साढ़े ग्यारह साल हो गए। छह साल अटल बिहारी वाजपेयी के साढ़े पाँच साल आज हो गए। क्या वो BJP गवर्नमेंट नहीं थी?
पर आप
देश को पचास साल नीचे करके रख दिया। और ऐसे एक ये बंदा बैठा हुआ झूठा बंदा, पहले तो शीला दीक्षित जी के अगेंस्ट लेके बढ़ता था, ये ब्रीफ केस है मेरे पास, कहाँ गए वो ऑडिट तुम्हारा, कहाँ गया क्या का ऑडिट जो तुम ऑडिट कराने पर शीला दीक्षित ने ये पैसा खा लिया, शीला दीक्षित ने ये खा लिया। फ्री तो हम भी देते थे। एक भी फ्लाई ओवर इसने बनाया हो, पाँच सौ स्कूल का बोला था एक स्कूल दिया हो, बीस यूनिवर्सिटी का दिया था एक यूनिवर्सिटी दी हो, एक हॉस्पिटल दिया हो। सिर्फ यह टैक्स पेयर का, मेरे जैसे इंसान का जो ईमानदारी से और मेहनत से काम करते हैं उनके टैक्स पेयर को फ्री में बांटता जा रहा। सब्सिडी हम भी देते थे, लेकिन इसकी तरह नहीं कि अभी दस पैसे लगाए और नब्बे पैसे की एडवर्टाइजमेंट करते हैं ये लोग। बात देश का इन लोगों ने बर्बाद करके रख दिया। मैं बता रहा हूँ, आप यूथ जनरेटर, आप जैसे, मेरी तो एज हो चली है, चलो मेरी, I am working as a C F O, I am getting a good good amount, लेकिन आप लोगों को, आपकी जनरेशन को मोदी और केजरीवाल हमेशा याद रहेंगे, कील की तरह आपकी छाती में चुभेंगे, क्योंकि इसने देश को पचास साल और ये फ्री बांटने वाले ने पूरा दस साल पीछे धकेल दिया।
सर तो आप कुछ बोलना।
एक मिनट एक मिनट, ये बच्चा अगर पढ़ा हुआ है इसका रोजगार दे दो, उसको फ्री नहीं चाहिए। फ्री बांटना कोई डेवलपमेंट का पार्ट नहीं है। फ्री हम भी सब्सिडी हम भी देते थे, CONGRESS ने भी दी है, लेकिन क्या ये सोल्यूशन है? देश को आगे ले जा सकता है? देश को एक ही चीज आगे ले जा सकती है, वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है। अगर आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं देंगे, अफ्रीका की दीवार पे कैप टाउन में लिखा हुआ है कि अभी अगर एजुकेशन आपकी अच्छी है, इंजीनियर जो है दीवार बनाएगा वो गिर जाएगी, डॉक्टर जो है मरीज को ले जाओगे वो मर जाएगा। अगर क्वालिटी होगी ना तो आप अच्छी तरह अपने कपड़े भी धोएंगे, अच्छा खाना खाएंगे, सब कुछ खाएंगे।
शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती समय हमें दिया।
एक भी मुद्दे पे मैं कहता हूँ देश को मत बांटो, एम्प्लॉयमेंट दो, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को बढ़ावा दो, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दो, स्मार्ट सिटी तो छोड़ दो, स्मार्ट सिटी तो तुमने देखी ही नहीं आज तक। मोदी जी से ये पूछ लिया ना कि अभी आप सत्तर सत्तर साल चिल्लाते हो ना, ये सेवन रेस कोर्स किसका है ये बता दीजिए, किसने बनाया था, ये रेनोवेट किसने किया है?
प्रीतम डन।
आज एक सबसे बड़ी बात बता देता हूँ, तीन वर्ल्ड कप इंडिया में आए हैं क्रिकेट के। उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की क्रिकेट की टीम के गए एंड कैप्टनशिप, दो हज़ार सात में धोनी, दो हज़ार ग्यारह में, तीनों वर्ल्ड कप CONGRESS की गवर्नमेंट में आए। जब से ये मनहूस आया है एक भी वर्ल्ड कप हमारा।